कि नमस्का दोस्तों के क्रेजिट देख रहे हैं आप और एक बर फिर से मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नए वीडियो के साथ कुछ नए जानकारियों के साथ आज का वीडियो आधारित है पी एम इजीपी पर और आपको यादी होगा कि हमने पिछला वीडियो बनाया था पी एम इजीपी पर जिस पर हमने यह जानकारी दी थी कि पी-एम इजीपी लेने के लिए आपका एलिजिबिल्टी क्रैटेरिया क्या है और इसके अलावा आप कितना लोन ले सकते हैं पी-एम इजीपी के अंतरगर्थ बैयाज दर्य क्या है आज सबसे इंप्रॉटन इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है यहां पहले कॉलम में आधार नंबर लिखें इसके बाद के कॉलम में अपना नाम फिर आधार नंबर को वेलीडेट करें इसके बाद स्पॉंसर करने वाली एजनसी का नाम डॉप डाउन मेन्यू से चुनें फिर जन दिन लिखें इसके बाद अपनी सामाजिक स्थिति के बारे में लिखें सामान्य अनसूची जाती आधी फिर अपनी शेक्षनी की योग्यता की जानकारी दें इसके बाद आपको मूबाइल नंबर इमेल आईडी और उद्योग के प्रकार आधी की जानकारी देनी है आपको इनके सही होने संबंदी सहमती वाले बटन पर क्लिक करना है। फिर आप आगी की कारवाई के लिए DPR तेयार करें टैप पर जा सकते हैं। तो दोस्तो मुझे पूरा यकीन है कि आपने पूरा देख लिया होगा प्रोसेस की किस तरह से आपको आवेधन फॉर्म भरना है। और इसलिए हमने वीडियो बनाया है तांकि अगर आपको एक बार समझ ना आए तो आप वीडियो दोबारा देखकर एक बार फिर से जान सकते हैं कि किस तरह से स्टेप बाई स्टेप आपको ये फॉर्म भरना है। और दोस्तों अगर आपको इसका डिटेल्ड वर्नन चाहिए तो आप हमारा पिछला वीडियो जिसमें हमने प्रधान मंत्री रोजगार यूशना के बारे में बताया है। आप उसको देख सकते हैं आपको बहुत सारी जानकारिया उसमें भी मिलेंगी। तो चलिए एक बड़ फिर से आप से यही कहूंगी कि वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजेगा क्योंकि बहुत जादा मोटिवेशन मिलती है हमें। हम और भी अच्छा काम करने के लिए ततपर रहते हैं।